नमस्कार साथियों, कल अचानक ही <clears throat> ये खबर आई कि रोहित सरदाना का निधन हो गया है इलाज के दौरान। पहले तो लोगों को ये लगा कि कोविड के कारण हुआ, लेकिन थोड़ी देर के बाद ये खबर आई, नहीं, ये हार्ट अटैक था। और कल शाम से ही थोड़ी ये सुगबुगाहट होने लगी कि इतना हट्टा कट्टा तंदुरुस्त व्यक्ति कैसे गुजर सकता है। उसके बाद ये बहुत ही बड़ा चर्चा का विषय बन गया और जो अब जो बात खुल कर के सामने आई है उसमें काफ़ी बड़े बड़े लोगों ने ट्वीट कर कर के ये कहा है कि इसमें डॉक्टरों की लापरवाही है। नोएडा नोएडा मेट्रो हॉस्पिटल में इलाज चल रहा था और कोविड पॉजिटिव थे वो, लेकिन उसके बावजूद उनके हार्ट अटैक से निधन हुआ है। और इसमें काफ़ी जितने भी सोशल एक्टिविस्ट हैं, कुछ बड़े नेता हैं, कुछ एमएलए हैं उत्तर प्रदेश के, उन सब लोगों ने ट्वीट कर कर के एक उच्च स्तरीय कमेटी बनाने की मांग की है, जिसमें ये पता चल सके कि इनको क्या-क्या ट्रीटमेंट दिया गया था, इनको क्या-क्या इंजेक्शन दिया गया था, जिसके कारण से ऐसी नौबत आई। दूसरी मांग सबकी ये है कि नोएडा मेट्रो हॉस्पिटल के खिलाफ एफआईआर होना चाहिए और उस एफआईआर में नोएडा मेट्रो हॉस्पिटल के ऊपर पूरी जांच बैठनी चाहिए। अब इसी कड़ी में भाजपा नेता तेजिंदर पाल सिंह बग्गा ने ट्वीट किया है। उनका ये ट्वीट अभी आया है करीब सत्तर मिनट पहले कि रोहित सरदाना भाई का भाई को वो इंजेक्शन लगाया गया जो उनको शूट नहीं करता था। इलाज के वक्त कोई सीनियर डॉक्टर नहीं था। ये लापरवाही है या कुछ और, इसकी जांच होनी चाहिए। हर तरफ से जांच की मांग उठ रही है, हर तरफ से ये डिमांड हो रही है कि इनके निधन की एक उच्च स्तरीय कमेटी बना करके जांच हो और नोएडा मेट्रो हॉस्पिटल के खिलाफ एफआईआर हो। अब इसमें एक ये बड़ा पूरे देश के अंदर एक ऐसा एक माहौल बन गया है कि जिसमें ये साफ पता चल रहा है कि डॉक्टरों की लापरवाही के कारण कितनी मौतें हो रही है। बहुत सारे ऐसे बात, बहुत सारे लोगों की मौत हो रही है। लगातार ये खबरें आ रही हैं कि कोविड हॉस्पिटल में किस तरीके से डॉक्टरों की लापरवाही है, मरीजों को न इंजेक्शन दिया जा रहा है, न ऑक्सीजन दिया जा रहा है। अब ये बड़ी बात ये सामने आई है रोहित सरदाना वाली, तो इसको देखना है कि अब प्रशासन और सरकार इसके खिलाफ क्या कदम उठाती है और सरकार क्या करती है। जय हिंद।